हेलो गाइस, एक बार फिर से RealFeel Explains चैनल में आप सभी का welcome. जैसे कि मेरे पसंदीदा व्यूअर्स को एक यूनिक manga पसंद आती है, तो आप लोग की पसंद को देखते हुए मैं एक बहुत बढ़िया हिस्टोरिकल manhwa लेके आया हूँ, जिसके अंदर fight, action, romance, drama, thriller सब मिलेगा आपको भर भर के, और उसका नाम The Heavenly Path Is Not Stupid है। और मैं आप लोग को बता दूं, ये जो न्यू manhwa स्टार्ट करी है इसमें आपको हंड्रेड एपिसोड मिल जाते हैं, तो इसीलिए ये जल्दी खत्म नहीं होगी। तो समय को वेस्ट ना करते हुए चलते हैं आगे। एपिसोड की शुरुआत में एक पर्सन हमें बताता है, हेवन और अर्थ हर एक चीज के प्रति बहुत दयालु हैं। ये सब बकवास की बातें हैं क्योंकि मैं इससे सहमत नहीं हूँ। इससे पहले के हेवनली डाओ एक विलन थे और वही हेवनली डाओ हत्या और मृत्यु से भरा है। अब मुझे देखो मैं कैसे यिन और यान को सही करता हूँ और उसके रेइंकार्नेशन के चक्र को नया आकार देता हूँ और कल्टीवेशन की एक आदर्श दुनिया बनाता हूँ जिसमें सभी विद्रोही <coughs> अरे छोड़ो, बस देखो और सीखो। और तभी हमारा सीन शिफ्ट होके पृथ्वी पे आ जाता है, जिसको चारों तरफ से दो हाथ कवर करे होते हैं। और तभी हमको बताया जाता है इस दुनिया में हर एक चीज की शुरुआत कियोस से हुई, तब से ग्रेट दाओ अस्तित्व में आए और वही स्वर्ग और पृथ्वी के नियमों को संभालते थे और जो कुछ भी अस्तित्व में था उसे बदल दिया। फिर हमें इस धरती के कुछ मार्शल आर्टिस्ट को दिखाया जाता है जो कि अपनी बॉडी को स्ट्रेंथन करने के लिए वहाँ पे मार्शल आर्ट और कल्टीवेशन कर रहे थे। और तभी वहाँ पर हमें बताया जाता है इस हेवनली दाओ के अंदर में दुनिया को दो ग्रेट सर्कल से गुजरना पड़ा। पहले ग्रेट सर्कल के दौरान इस दुनिया के इतिहास की शुरुआत में हेवनली दाओ से परे के रिल्म तक पहुँचने के लिए हजारों लोगों ने कड़ी मेहनत और ट्रेनिंग और कल्टीवेशन की, जिसको करने से उनकी बॉडी और उनकी सोल दोनों बहुत ज्यादा पावरफुल हो गए। हालांकि इस जिंदगी में भी कुछ लोग बहुत लालची थे। उन्होंने न केवल हेवन और अर्थ की स्पिरिचुअल जड़ें चुरा ली, बल्कि बहुत एरोगेंट होते हुए हेवनली डाओ का सोर्स होने का दावा करने की कोशिश की। और तभी हमें हेवनली डाओ को दिखाया जाता है जो कि इस दुनिया में लालच और एरोगेंट को इतना ज्यादा बढ़ते हुए देख के बहुत ज्यादा दुखी हो जाते हैं। और हेवनली डाओ इस चीज को देखने के बाद में बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाते हैं और आखिरकार इस अर्थ के अंदर जितने भी स्वार्थी, मतलबी, लालची और घमंडी लोग होते हैं, उन सभी जिंदगियों को हेवनली डाओ ने नष्ट कर दिया। तभी हमारा सीन शिफ्ट होके एक लेडी के ऊपर आ जाता है जो कि अपने हाथों में खूब ढेर सारी स्पिरिचुअल एनर्जी को गैदर करे थी। और तभी हमको बताया जाता है दूसरे सर्कल के दौरान सेकंड सर्कल में हेवनली दाओ ने सब चीजों को अलग करना स्टार्ट कर दिया, जिसमें कि हेवन अलग कर दिया, ह्यूमंस को अलग कर दिया और अर्थ को अलग कर दिया, जो कि बुरी तरह से उजाड़ पड़ा था। और तभी वहां पर हमें बताया जाता है इन तीनों दुनिया को अलग कर देने के बाद में वो कभी भी पहले जैसे नहीं रही। हेवनली डाओ ने वेस्ट साइड को गॉड को कंट्रोल करने के लिए दे दिया और ईस्ट साइड को इमॉर्टल ह्यूमंस को दे दिया गया देखने के लिए। और तीसरी जगह में अर्थ दिखाई जाती है जहां पर हमें बताया जाता है अर्थ रिल्म के इस जगह से सभी लोग वंचित हो गए और ये जगह जल्द ही पूरी तरह से बंजर जमीन में बदल गई। जो हड्डियां ढेर हो गई वे पहाड़ों जितनी ऊंची थी और लालची, अन्याय, एरोगेंट सोल भूतों में बदल गए।
और तभी हमें एक बुजुर्ग इंसान दिखाए जाते हैं जिसके बारे में बताया जाता है human realm, powerful heaven realm और अर्थ रिल्म के बीच कहीं है जहां कमजोर लोग रीइंकार्नेशन के सर्कल में आते हैं, मतलब कि दोबारा जन्म ले सकते हैं। हालांकि पहले ग्रेट सर्कल की जितनी भी शक्तियां थी पूरी तरह से खत्म नहीं हुई थी और उन्हीं शक्तियों में से कुछ ने ह्यूमंस के बीच में रीइंकार्नेट हुई। जो लोग मर गए थे उनमें से कुछ जिंदा हो गए और फिर जिंदा होने के बाद में उन्हीं सारे लोगों के बीच में आज तक छुपे हुए हैं और वो शक्तियां बहुत पावरफुल थी। और उन सभी लोगों का पर्पस बस एक ही है और वो ये है कि नीति की राह पर चलते रहना और हेवनली डाओ को चैलेंज देना। लेकिन तभी वहां पर सेकंड सर्कल के हेवनली डाओ आवेकन हुई जो कि बहुत गुस्सा होते हुए और अपनी शक्तिशाली थंडर को नीचे गिरा दिया, जिससे कि दूसरी बार ये दुनिया तबाह हो गई हेवनली डाओ के पावरफुल थंडर के कारण। और अब इस दुनिया में थर्ड ग्रेट सर्कल एंटर कर रहा है और दसियों हजार रेत वर्ष पहले ही बीत चुके हैं। और उस इंसान की ये सारी बातें सुनने के बाद में एक लड़का वहां पे रोकते हुए कहता है, अच्छा अच्छा ठीक है, अब अपनी बकवास करना बंद करो। और तभी हमें उस लड़के के बारे में बताया जाता है ये जो थर्ड सर्कल हेवनली डाओ है ये वही है जिसके बारे में अभी बताया गया। और वहां पर वो अपने कान को खुजलाते हुए कहता है, मुझे शॉर्ट में बताओ, पिछले हेवनली डाओ दुनिया को छोड़ के पीछे भाग गए और अब मैं इस दुनिया का नया हेवनली डाओ हूँ। और तभी हमको एक सर्कल दिखाई जाती है जो कि उस लड़के की बात सुनने के बाद में कहती है, हाँ तुम सही कह रहे हो। और इस बात को कहने के बाद वहां से जंप करते हुए वो आगे की तरफ बढ़ने लगता है। अब वहां पर आगे बढ़ते हुए कहता है, मैं पहली बार इस दुनिया को पार करके आया और तुमने मुझे इतना हाई स्टेटस दे दिया, तुमको सचमुच मेरे बारे में बहुत अच्छा सोचना चाहिए। दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो अपनी स्टोरी है ये हेवनली डाओ के ऊपर है और इसीलिए ये स्टोरी एकदम यूनिक है क्योंकि अपना हीरो बहुत ज्यादा ओवर पावर है। अपने हीरो की बात सुनने के बाद में वो लाइट बॉल उससे कहती है, क्योंकि आप हेवनली डाओ हैं जिसे सिस्टम ने चुना है और जिसके पास इस दुनिया में अनलिमिटेड पावर है। और दोस्तों ये जो लाइट बॉल है ये एक सिस्टम है। जब अपना हीरो चल के जा रहा होता है तो दूसरे साइड से कुछ लोग पहाड़ी पे चढ़ते हुए आगे की तरफ आ रहे थे और अपने हीरो को देखने के बाद में एक ओल्ड मैन वहां पे शॉक्ड हो जाते हैं। और तभी वहां पर अपना हीरो अपने सिस्टम से आपस में बात करते हुए कहता है, मैं सच में जानने के लिए उत्सुक हूँ कि पिछले हेवनली डाओ को इन चीजों को सुलझाने के लिए अपने फोर्स को यूज क्यों करना पड़ा। इस बात को सुनने के बाद सिस्टम उसे बताती है, क्या आपको नहीं लगता कि चीजों को सुलझाने के लिए फोर्स सबसे अच्छा तरीका है? और तभी वहां पर अपना हीरो कहता है, फोर्स किसी भी तरह की प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर सकता, फोर्स केवल एनिमी को निपटा सकता है। और तभी वहां पर वो किसी के बारे में बताते हुए कहता है, ब्रदर जून ने एक बार कहा था कि ताकतवर इंसान किसी दूसरे ताकतवर इंसान के अपोजिट अपने फोर्स को यूज करता है और कमजोर इंसान दूसरे कमजोर इंसान के सामने अपना फोर्स दिखाता है। लेकिन मैं पुराना हेवनली डाउ नहीं हूँ, मैं इस तरह की लो लेवल की गलती कभी नहीं करूंगा। अपने हीरो को खुद से ही बात करते हुए देखकर वो जो ओल्ड मैन खड़ा होता है वहां पे हैरान होते हुए मन में सोचता है, क्या ये लड़का खुद से ही बात कर रहा है? और तभी अचानक से पीछे की तरफ से एक हवा का झोंका आता है और जब वो उस साइड पे देखता है तो उसके पसीने आ जाते हैं, वो घबरा जाता है और हमको पता चलता है एक बहुत बड़ा ड्रैगन उन लोगों के ऊपर अटैक करने के लिए उड़ता हुआ आगे की तरफ आने लगता है, जिसको देखने के बाद वो सारे लोग वहां से भागना स्टार्ट कर देते हैं। और तभी वो ड्रैगन वहां पे रोर करते हुए उन लोगों को खाने के लिए आगे आने लगता है और वो सारे ह्यूमंस वहां से भागते हुए अपने हीरो के आगे जाते हुए चिल्ला के कहते हैं, सभी लोग जल्दी भागो, वो फोर्थ रैंक का एक ड्रैगन है। और जैसा कि दोस्तों आप लोग को मालूम ही है, अपना हीरो तो एक हेवनली डाओ है, तो उसके लिए इतनी छोटी मोटी चीजें कोई वैल्यू नहीं करती। अब वो वहां पर उन लोग की बात सुन के अपने कान को खुजलाते हुए काउंट करके कहता है, first rank, second rank, third rank, fourth rank, fifth rank और सिक्स्थ रैंक पे पहुंचने के बाद डेमी गॉड और सेवेंथ रैंक पे आप ट्रू गॉड और फिर उसके बाद गॉड किंग रिल्म, फिर god emperor realm, heavenly rank, reverse heavenly rank, reverse heavenly king rank. अगर तुम लोग इस तरह से देखो तो ये बहुत ज्यादा कमजोर है। और यहाँ पर दोस्तों अपने हीरो ने कल्टीवेशन के जितने रिल्म या रैंक होते हैं वो सारे के सारे बता दिए। वो ड्रैगन सामने की तरफ अपने हीरो को देखने के बाद में सीधे उसकी तरफ बढ़ने लगता है, उसके ऊपर अटैक करने के लिए। लेकिन तभी अपना हीरो जो उसके कान से दोस्तों मैल निकलता है उसको अपनी लिटिल फिंगर पे लेते हुए उस ड्रैगन के ऊपर सीधे फायर कर देता है, जो कि बहुत ज्यादा स्पीड में आगे की तरफ बढ़ रहा होता है। और जैसे ही वो मैल उस ड्रैगन के बगल से निकलता है, वो ड्रैगन वहां पे घबरा जाता है। उसके प्रेशर को देखने के बाद में उसके पसीने छूटने लगते हैं। और अगले पल्ले में दिखाया जाता है अपने हीरो ने सिर्फ अपने कान के एक मैल से जो अटैक किया होता है, दूसरे साइड में एक माउंटेन के ऊपर जाकर लड़ता है जहां पे बहुत जोर का धमाका होता है और वो माउंटेन को क्रैक करते हुए दूसरे माउंटेन में एक बहुत बड़ा होल बना देता है। जिस चीज को देखने के बाद में ड्रैगन बहुत ज्यादा घबरा जाता है कि बहुत ज्यादा पावरफुल है। और जब वो सामने अपने हीरो को इस तरह से घूरते हुए देखता है खुद को, तो वो बिल्कुल पसीने पसीने हो जाता है। उसे लगता है कि उसकी मौत सामने खड़ी है और तभी वो डर के मारे तुरंत वहां से उड़ते हुए निकल के भागने लगता है। जिस चीज को देखने के बाद मैं अपना हीरो वहां पे कुल लुक देते हुए कहता है, यहाँ तक कि रिवर्स हेवनली रैंक भी मेरे तीन अटैक्स को रोक नहीं सकता, ये ड्रैगन तो सच में बहादुर है। अब आप यहाँ पे समझ सकते हैं कि अपना हीरो कितना ज्यादा ओवर पावर है। वो इस दुनिया के पूरे कल्टीवेशन के पीक पे बैठा होता है। अपने हीरो की बात सुनने के बाद सिस्टम उससे कहती है, क्या आपने ये नहीं कहा कि ताकतवर इंसान अपने से ताकतवर इंसान के खिलाफ फोर्स को यूज करता है? सिस्टम की बात सुनने के बाद में अपना हीरो उससे कहता है, मैंने तो बस उसे थोड़ा सा डरा दिया, मैंने कोई हरकत नहीं की। अपने हीरो की बात सुनने के बाद सिस्टम वहाँ पे हैरान होते हुए कहती है, तो क्या आप अपने विरोधियों के खिलाफ ताकत का इस्तेमाल नहीं करने जा रहे? सिस्टम की बात सुनने के बाद में अपना हीरो उससे कहता है, जब तक बातचीत से काम चल सकता है और वैसे भी दुनिया तीसरी बार नष्ट नहीं होगी, लेकिन मेरा शांति प्रिय चीनी खून इस चीज का वादा नहीं कर सकता। और इस बात के कहने के बाद वो हंसते हुए कहता है, मैं एक घंटे से भी कम के समय में इस दुनिया को पार करके आया हूँ, मुझे अभी इस दुनिया के बारे में कुछ भी नहीं पता है, इसलिए मैं इस दुनिया की सिचुएशन को पूरी तरह से नहीं जानता, तो मैं एक अच्छा हेवनली डाओ कैसे बन सकता हूँ?
और इस बात को कहने के बाद वो आगे की तरफ चल के जाते हुए एक जगह पर रुक जाता है और सामने की तरफ एक किंगडम को देखते हुए कहता है, चलो फिर ठीक है, मेरा पहला स्टॉप यहीं से शुरू करते हैं। और उसके ये कहने के साथ में हमारा सीन शिफ्ट हो जाता है और हमें सामने की तरफ जो किंगडम दिखाया गया था उसके बारे में बताया जाता है। ये लिबर्टी सिटी का गेट होता है जहाँ पर मुसाफिर अंदर की तरफ आ रहे होते हैं और तभी वहाँ पर कुछ लोग बहुत ढेर सारे लोगों को कैद करके बेचने के लिए आगे की तरफ जा रहे थे और उस पिंजड़े के अंदर बहुत ढेर सारी लड़कियां मौजूद होती हैं जिसको कि स्लेव के रूप में बेचा जाने वाला है। और तभी वहां पर घोड़ा बग्घी चालक हंसते हुए कहता है, अरे इस बार का शिकार तो सचमुच बहुत अच्छा था, मैं पक्के तौर पे इससे बहुत बड़ा फायदा कमा सकता हूँ। अपने साथी की बात सुनने के बाद में दूसरा लड़का पीछे की तरफ बैठी लड़कियों की तरफ देखते हुए कहता है, हम्म, यहाँ की फेरीज सिटी के नोबल्स द्वारा बहुत पसंद की जाती हैं। जब वो दोनों लोग आपस में बात कर रहे थे तभी अपना हीरो चलते हुए आगे की तरफ जा रहा था, जिसको देखने के बाद में वो घोड़ा चालक क्रीपी स्माइल देते हुए कहता है, हे लिटिल ब्रदर, क्या तुम हमारे पास मौजूद इन स्लेव्स को देखने में कुछ इंटरेस्टेड हो? अपने हीरो को समझ में नहीं आता कि वो क्या कहे। तभी उतनी देर में वो घोड़ा चालक तुरंत नीचे उतर के अपने हीरो के पास चम्मचगिरी करते हुए कहता है, केवल दस सोने के सिक्के के लिए आप यहाँ पर किसी भी स्लेव को चुन सकते हैं और अपने साथ घर ले जा सकते हैं। फिर वो घोड़ा चालक उन फेरिस की तरफ अपने हीरो को दिखाते हुए कहता है, ये पकड़ी गई परियों में सबसे नई परियां हैं जिनमें युद्ध में पकड़ी गई परियों से लेकर गांव की निर्दोष औरतें तक शामिल हैं और ऐसे चाइल्ड लेबर भी हैं जिनको कम उम्र से पाल पोस कर आगे और बड़ा किया जा सकता है। उस घोड़ा चालक की ये बात सुनने के बाद अपना हीरो अपनी एक आई टेक्निक को यूज करते हुए उन सारी स्लेव्स को चेक करते हुए मन में सोचता है, अरे उन सभी का दिल मरे हुए जैसे दिखते हैं, वो पूरी तरह से निराश हो चुकी हैं। जब वो वहाँ पे इसे चेक कर रहा था, घोड़ा चालक अपने हीरो से कहता है, लिटिल ब्रदर, अगर आपकी नजर में ये पसंद नहीं आती तो मेरे पास यहाँ की एक एक्सट्रीमली रेयर प्रोडक्ट है। और इस बात को कहते हुए आगे की तरफ बढ़ते हुए अपने हीरो से कहता है, इस साइड आइए, यहाँ पे। और वहाँ पे जाने के बाद में एक पिंजड़े के कपड़े को उठाते हुए अपने हीरो को दिखाता है और तभी हमको पता चलता है वहाँ पे एक रेयर फेरी होती है जिसके पास उड़ने के लिए खुद के पर भी थे। और उस फेरी को देखने के बाद अपना हीरो शॉक्ड हो जाता है। उस फेरी को दिखाते हुए घोड़ा चालक कहता है, ये एक एल्वन रेस से है जो केवल वेस्टर्न कॉन्टिनेंट में पाई जाती है और आप उसे केवल एक हजार सोने के सिक्के देकर हासिल कर सकते हैं, जो कि पक्के तौर पर उन सिक्कों के लायक है। अपना हीरो उसकी बात सुनने के बाद में कुछ भी नहीं कहता और तुरंत वहां पर उसको इग्नोर करते हुए पलट के वापस जाने लगता है, जिसको देखने के बाद में वो घोड़ा चालक वहां पे हैरान हो जाता है और तभी उसके ऊपर गुस्साते हुए चिड़चिड़ा के कहता है, भाग, ये तो सच में एक बकवास ग्राहक है। और उसके ये कहने के साथ में हमारा सीन शिफ्ट हो जाता है और हमें दिखाया जाता है अपना हीरो टहलता हुआ उसी सिटी में आगे की तरफ बढ़ते हुए कहता है, ये ह्यूमंस की तस्करी ये जमींदारों के समाज से भी बहुत बदतर है। अपने हीरो की बात सुनने के बाद उसकी सिस्टम उससे कहती है, मास्टर अगर ऐसी बात है तो आप सारे स्लेव्स को रिहा क्यों नहीं कर देते, क्योंकि ये तो आपके कैरेक्टर में नहीं है। सिस्टम की बात सुनने के बाद अपना हीरो वहाँ पे हैरान होते हुए कहता है, आखिर उन्हें रिहा करने का क्या मतलब है, स्लेव बनाने वाले और भी लोगों को ले लेंगे और इससे ये प्रॉब्लम बिल्कुल भी खत्म नहीं होगी। और इस बात को कहने के बाद कहीं पे रुकते हुए वो सामने की तरफ इशारा करके कहता है, वो वहां पे देखो।
और तभी हमें उस जगह के बारे में बताता है, उस दुकान में कम से कम सौ गुलाम हैं और ऐसी दुकानें पूरे कॉन्टिनेंट में हैं। तुमको क्या लगता है कि मुझे कितने लोगों को फ्री करने की जरूरत है? अपने हीरो की बात सुनने के बाद सिस्टम उसे बताती है, आप तो हेवनली डाउ हैं, जब तक आप ये चाहेंगे दुनिया के सभी गुलाम अभी फ्री हो जाएंगे और पूरी दुनिया में सभी गुलाम व्यापार करने वाले मर जाएंगे और दुनिया भर के सभी काला धंधा करने वालों का दिवालिया निकल जाएगा। सिस्टम की बात सुनने के बाद में अपना हीरो उसकी तरफ देखते हुए कहता है, तो क्या एक और चैम्बर उनके कमर्शियल वॉइड को भरने के लिए खड़ा नहीं होगा जो कि गुलामों का शिकार करने की एक और लहर को शुरू करेगा? और इस बात को कहने के बाद उसी शॉप के अंदर आगे बढ़ते हुए कहता है, मैं पहले के हेवनली डाओ से बहुत अलग हूँ, जो प्रॉब्लम को हल करने के लिए हमें मेन प्रॉब्लम से निपटने की जरूरत है। अपना हीरो जैसे शॉप में एंटर करता है तो एक आदमी उसको देखने के बाद आगे बढ़ते हुए उसको welcome करता है और वहाँ पर बहुत ढेर सारे स्लेव को दिखाते हुए कहता है, कस्टमर क्या मैं पूछ सकता हूँ कि आपको किस तरह के गुलाम की जरूरत है? और इस बात को कहने के बाद वहाँ पे दो गुलाम को दिखाते हुए कहता है, सर ये गुलाम बिल्कुल तैयार है जिन्हें हमारे चैम्बर द्वारा अच्छी तरह से ट्रेन किया गया है और इनके ना भागने की ये हमारी गारंटी है। और तभी वहाँ पर फीमेल गुलाम की तरफ इशारा करते हुए कहता है, अगर कोई भाग जाता है तो हम तुम्हें दस गुना वापस देंगे। उस शॉपकीपर की ये बात सुनने के बाद अपना हीरो उससे कहता है, अगर मैं उन्हें खुद जाने दूं तो क्या तब भी नहीं भागेंगे? अपने हीरो की बात सुन के शॉपकीपर हंसते हुए कहता है, सर आप मजाक कर रहे होंगे, जब तक आप उन्हें खरीदते हैं भले ही आप उन्हें जाने दें, वे आपको नहीं छोड़ेंगे। शॉपकीपर की बात सुन के अपना हीरो एक गुलाम की तरफ इशारा करते हुए कहता है, क्या मैं उससे कुछ सवाल पूछ सकता हूँ? अपने हीरो की बात सुन के वो शॉपकीपर हंसते हुए कहता है, अरे साहब इसमें कोई शक नहीं, आप पूछ सकते हैं। अगर आप इन गुलामों से भी खुश नहीं हैं तो आप दूसरों को चुनने के लिए वीआईपी रूम में भी जा सकते हैं। शॉपकीपर की बात सुनने के बाद अपना हीरो उस लड़की की तरफ आगे बढ़ते हुए उससे कहता है, क्या तुम आजाद होना चाहती हो? अपने हीरो की ये बात सुनने के बाद वो लड़की वहाँ पे नाम इशारा करते हुए कहती है, नहीं मुझे नहीं जाना। और तभी वहाँ पर अपना हीरो कहता है, क्या तुम्हारा कोई प्रेमी है यहाँ पे जिस कारण से तुम नहीं जा रही? उसकी ये बात सुनने के बाद में उस लड़की के पसीने आ जाते हैं, वो शॉक्ड हो जाती है। और तभी अपना हीरो उसके क्लोज आते हुए उसके फेस के पास आकर कहता है, क्या तुम एक फ्री इंसान नहीं बनना चाहती या एक गुलाम बने रहना चाहती हो? अपने हीरो की ये बात सुनने के बाद में वो जो स्लेव गर्ल होती है वहाँ पे घबराते हुए धीरे से कहती है, मैं मैं बस अपने मालिक की गुलाम बनना चाहती हूँ। उस लड़की की इस बात को सुनने के बाद में अपना हीरो निराश होते हुए गहरी सांस लेता है और पीछे शॉपकीपर की तरफ देखते हुए कहता है, तो फिर ठीक है, मुझे वीआईपी रूम में ले चलो। शॉपकीपर उसकी तेल पानी करते हुए कहता है, हाँ हाँ ठीक है, आपके लिए वीआईपी रूम तैयार किया जा रहा है। और थोड़ी देर बाद हमें दिखाया जाता है अपना हीरो एक वीआईपी रूम में आके बैठ जाता है, जहां पर शॉपकीपर उसके लिए चाय देते हुए कहता है, आप इसको एंजॉय करें। और फिर शॉपकीपर वीआईपी रूम से जाते हुए कहता है, सर प्लीज कुछ समय के लिए मेरा इंतजार करें और मैं किसी को आपके लिए वीआईपी एक्सक्लूसिव आइटम लाने के लिए कहूंगा। उसको इतना हम्बल होते हुए देखकर अपना हीरो भी हंसते हुए कहता है, हाँ ठीक है, इस बिजनेस के लिए आपका thank you. उसके ये कहने के साथ में वो शॉपकीपर वहां से चला जाता है और तभी वहां पर अपना हीरो सीरियस लुक बनाते हुए कहता है, सिस्टम ओपन।
और जैसा कि दोस्तों हम लोग को मालूम है कि अपना हीरो तीसरा हेवनली डाउ है, तो वहां पे वो सिस्टम को ओपन करते हुए उससे कहता है रूल्स के प्रोटोकॉल को जाने के लिए तैयार करो, इस गुलामी को खत्म करना वो भी एक हेवनली डाउ के रूप में यह मेरा पहला काम है। और दोस्तों इसका अब नेक्स्ट एपिसोड देखने में मजा आएगा कि अपना हेवनली डाओ इन लोगों के साथ में क्या करने वाला है। और मैं आशा करता हूं कि आप लोग को ये वीडियो देखने में बहुत मजा आई होगी। और जिस किसी ने यहाँ तक देखा है वीडियो, आपका दिल से शुक्रिया। तो प्लीज गाइस मेरा सपोर्ट करें, एक लाइक subscribe कमेंट जरूर करके बताएं कि आपको ये manhwa कैसी लगी देखने में। और इसी के साथ मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you for watching my video, love you all.